हाई फ्रेंड्स, बिए टी स्किल्स में आपका स्वागत है, आज का वीडियो है वाल्स का टाइप्स और उसका इमेज़स में आपको दिखाएगा, वह आपको कौन से कौन से टाइप के वाल्स है पाइपिंग में, लेट्स गो, एक देश सकते हैं दोखस्तों, वाल्स और उस होते हैं, फर्स्ट वाला सिंबल जो है न, वो बट वेल्ड वाला होता है, बट वेल्ड मतलब जो भी वेल्डिंग वाला जो रहता है न, वो वाला गेट वाल अगर आ रहा है तो ये वाला सिंबल रहेगा, ये है फ्लांज वाल, फ्लांज मतलब जो फिटिंग आता है बोल् वो टाइप में socket के अंदर बस डाल देते हैं तो socket wall और threaded रहते हैं जो threading करते हैं उस वाला symbols को यह तो आभी three types का symbols मैं बोलना चाहा हूं butt weld वाला जो welding करते हैं जो as per drawing के इसाब से thickness के इसाब से जो भी weld उसका apply होता है और अगर butt weld का होगा तो यह वाला symbols रहता है और दूसरा जो है flange flanged walls flanged means bolting वाला जो भी bolting वाला वाल होता है तो यह वाला symbols रहता है और यह है socket are threaded threaded वाला means threading जो होता है ना threading के साथ हम लोग bolting जैसे type में करते हैं pipelines तो वह वाला होगा तो यह यह वाला जो है gate wall है आप इसका symbol देख सकते हैं next ए globe wall है globe wall का symbol जो है आपको जो gate wall है जो normal रहेगा without any designs बीच में जो symbols वागेरा arrow marks वागेरा कुछ नहीं रहेगा और globe wall में आप देख सकते हैं जो बीच में circle है इसका मतलब है globe wall है globe wall को circle वाला symbol रहता है next ball wall जो wall होता है जो कोलने के बाद अंदर जो है आप यह वाला side में आप इदर symbol देख सकते हैं इध जब gate open करेंगे तो automatically और round वाला जो रहता है ओ open होता है तो इसलिए ball wall बोलते हैं जो अंदर round type का symbol रहता है इसलिए ball wall है ball wall में तीन type है एक welded एक threaded और एक flanged वाला दूसरा है plug wall यह plug type का है और इसका आप single दे सकते हैं जैसे gate open करने के जैसे जो plug दिया हुआ एक socket round plug तो यह होत wall next यह जो है butterfly wall butterfly wall जो है अब butterfly का symbol देख सकते हैं यह symbol इदर से और इदर तक यह symbol वाला butterfly wall होता है और इसमें threading वागया रहा थ्रेडिंग एंड प्लगड वाला walls नहीं रहता है इसलिए नहीं दिया है इदर आप देख सकते हैं इसका symbol A side और A side जिस्ट जितना pipe रहेगा उतना यह butterfly wall रहता है जो round open करने के साथ butterfly का type में side में इसे open होता है door के जैसे इसलिए butterfly wall बोलते हैं इसका symbol है just off जो भी coupler wall का दिया है वो wall में triangle दो triangle से पने हो के सिर्फ सेंटर में एक line और circle रहता है एक welded वाला दूसरा रहता है flange type का next needle wall needle wall जो है यह जो को ऊपर से needle का symbol दिया है ए एक arrow mark का needle symbol जैसे बस इस symbol का मतलब होता है needle wall needle wall जो है इधर आप needle wall अगर ए टाइप का symbol जो भी आएगा उधर needle wall आएगा वो भी welded है coupler type का है flange type का है और दूसरा plug type का threaded type का होता है दूसरा dive wall आप देख सकते हैं उसमें आप कभी भी welded वाला नहीं रहता है only flange fitting रहता है और threaded और कपलर ही रहता है यह जो है dive wall अगर यह symbols आप देख सकते हैं कुछ mountain के जैसे उपर एक different symbol है इसका मतलब dive wall है y type wall आगर आप wall को देखेंगे तो भी पता चल जाता है y का मतलब एक side में bend हुआ रहता है na y type में y type का wall दिया है उस symbol भी as it is clear है जो अगर एक जो arrow mark है side में tapper में bend है तो वो हो गया आपका y type wall उसमें भी three types का होता है next वाला three way wall three way wall मन्स three types तीन साइड से भी chemical होने दो water होने दो जो भी flow होने के लिए तीन साइड में भी आपको positions रहता है तो symbol भी आपको clear है three triangles का जैसे जो दो triangle रहेगा तो दोनों साइड में और तीसरा triangle भी है three triangle wall मत्रब three way wall three no side से भी water जाने के chances रहेगा और दूसरा side जो है हम लोग का operating system करेता है तो three way wall का मत्रब यह जो symbol से three है first वाला welded next one coupler flange वाला sorry flange type का second one है जो bolting होता है third one जो है plug और threading next check wall check wall जो है अब इसमें देख सकते हैं check wall का symbol totally different है यह wall जैसे हम लोग drawings में देखते हैं welding का symbol रहता है na welding positions का जैसे वो type wall है इसको check wall बोलते हैं इसमें भी three types का होता है threaded one दूसरा flange fitting वाला bolting प्लस यह वाला welded butt weld वाला okay next bottom bottom मतलब जो ending में आपको रहता है वो bottom वाला flange दो वेका रहता है और उसमें bottom रहता है जो closing और opening के लिए जो अगर ऊपर से और कुछ connections है तो नीचे से open करते है वो वाला type का है यह bottom flange bottom wall वाला जो दो sides का single है और इसमें कभी भी welded नहीं होता है और threaded नहीं होता है और इसमें भी only fitting वाला जो bolting से flange fix करते है ओ type का होता है और last and final last two wall से control wall यह control wall जो है ना जो भी control wall है यह control wall है hydraulic से यह electrical से कोई भी motor से साथ control कर सकते है ना इस type को control wall बोलते है और उपर का जो symbol आप देख सकते हैं round circle देके arrow दिया है और यह वाला position आपको control करने के लिए है और यह side दो से जो वे है पानी जाने का या chemicals या liquids, oil कुछ भी के लिए यह वाला दो symbols है और इसमें कभी भी butt weld नहीं रहता है और threaded भी नहीं रहता है only flange type fitting का ही रहता है with gas kets वागएर लागए है properly tight fix करते हैं control straight walls रहता है और angle का भी रहता है मतला 45 degree में जब होने का है न तो यह भी control वाला रहता है 45 degree वाला 90 degree वाला तो angles का भी control wall है control wall उसी के लिए होता है और यह सब control walls कभी भी hydraulics से या electrical power से इससे control होता है जो आम लोग switch on करने के सब start होएगा न वो type control walls है तो control walls का symbols यह है यह है दोस्तों आज का वीडियो है जो मैं आपको पूरा walls के बार में पता दिया हूँ तो आगे-ागे welding positions, welding symbols का और planches का pipeline structural electrical सब टाइप का आपको मैं वीडियो रखने वाला हूँ तो प्लीज आप मेरे चैनल को subscribe कीजिए कुछ भी doubts रहेगा तो आप comment कर सकते हैं और subscribe कीजिए comment कीजिए like करना मत भूलिए और friends के साथ share कीजिए thank you guys, thanks for watching, bye